अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ amchoor powder या khatai powder की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बाज़ार से हज़ार गुना बेहतर है। इसके अंदर खटास भी बहुत ज़्यादा है। अगर आप एक दफ़ा इसे बना लेंगे तो फिर आप कभी भी बाज़ार से नहीं लाएंगे और घर में ही बनाया करेंगे। तो चलें चलते हैं फिर रेसिपी की तरफ। ये मैंने कैरियाँ ली हैं, ये मैं आधा किलो कैरी का बना रही हूँ। आप जितनी भी ज़्यादा कैरी का बनाना चाहें बना सकते हैं। कैरियों को मैंने अच्छी तरह से धोकर खुश्क कर लिया है। अब इसको मैं छील लूँगी। मैं सारी कैरियाँ छील लूँगी। अब इनको मैं पीलर से ही बारीक बारीक कर लूँगी। आप स्लाइसर से भी कर सकते हैं। पीलर से ये होगा कि ये बहुत ज़्यादा बारीक हो जाता है। अगर आप स्लाइसर से भी करेंगे तो बहुत ज़्यादा बारीक वाले से करिएगा ताकि ये जल्दी सूख जाएगा। देखें कितना बारीक हो रहा है, इतना ही बारीक करना है। अगर आपका पीलर तेज़ है तो फिर तो ये आसानी के साथ पीलर से हो जाएगा, लेकिन अगर आपका पीलर ज़्यादा तेज़ नहीं है तो आप स्लाइसर से कर लीजिएगा। स्लाइसर से करें या पीलर से करें, लेकिन बिल्कुल बारीक करना है। मैंने इसे बारीक बारीक काट लिया है। अब इसे फैला कर मैं डाल दूँगी किसी भी खुले मुँह के बर्तन में या थाल में आप इसको फैला दें, या अगर आपके पास बड़ा थाल नहीं है तो आप दो तीन थाल में भी कर सकते हैं या दो तीन बर्तन में भी फैला सकते हैं, या फिर आप किसी भी कपड़े पे फैला दें ताकि ये बस खुला खुला होना चाहिए। इसे धूप में रखेंगे और इसके ऊपर कोई बारीक कपड़ा या कोई जाली से इसे ढक देंगे ताकि इसके ऊपर मट्टी वगैरह ना जाए और ये साफ़ सुथरे तरीके से ड्राई हो जाए। और जब धूप ख़त्म हो जाएगी शाम में इसे उठा लेंगे। शाम में जब इसे आप धूप से उठा कर लाएंगे तो इसे पंखे के नीचे रखिएगा ताकि ये जल्दी ड्राई हो। तो चलें मिलते हैं फिर इसके ड्राई होने के बाद। कैरियों को मैंने तीन दिन की धूप में सुखाया है, लेकिन ये फिर भी हल्की हल्की सी सॉफ्ट हैं। सूख तो गई हैं लेकिन ये सॉफ्ट हैं। जब इसको पीसेंगे तो ये पीसेंगी नहीं। मैं इसे एयर फ्रायर करके क्रिस्पी कर लूँगी ताकि ये आसानी के साथ पिस जाए। मैंने पपीते के पाउडर की वीडियो भी शेयर की है, तो उसमें भी पपीता जब मैंने धूप में सुखाया था तो वो भी थोड़ा सा सॉफ्ट था। तो उसको मैंने दूसरे तरीके से किया, उसको मैंने तवे पे स्टील का पैन रखकर उसके बाद उसको रोस्ट किया है। अगर आप तवे पे करना चाहते हैं तो उस तरह भी कर सकते हैं। मैं इसे एयर फ्रायर में करूँगी, आप इसे ओवन में भी कर सकते हैं या तवे पे भी कर सकते हैं, जो आपको इजी लगे इस तरह कर लीजिएगा। अगर आपकी कैरियाँ जो है वो धूप में क्रिस्पी हो गई हैं तो फिर उसको एयर फ्रायर करने की ज़रूरत नहीं, उसको इसी तरह पाउडर बन जाएगा। ये सारा मैं एयर फ्रायर में डाल दूँगी। तो कहीं कहीं पर से ये हल्का सा ब्राउन जैसा हो गया है, ये जला नहीं है लेकिन थोड़ा सा डार्क हो गया है। इसे मैंने तीन मिनट तक एयर फ्रायर में किया है। आप दो मिनट के बाद ही चेक कर लीजिएगा। अगर दो मिनट में हो जाता है तो सही है, वरना तीन मिनट में ये अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएगा। अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुका है, आवाज़ देखें आप।
ये देखें, अब मैं इसको ग्राइंडर में डालकर पाउडर बना लूँगी। ये देखें, मैंने बारीक पाउडर बना दिया है। यह हमारा घर का बना हुआ साफ़ सुथरा सा amchoor powder तैयार है। ये amchoor powder आपके बाज़ार वाले से बहुत ज़्यादा बेहतर है। इसके अंदर खटास बहुत ज़्यादा है। में तो कॉर्नफ्लोर के साथ मिलाकर इसे पीस देते हैं तो इसकी खटास जो है वो बिल्कुल थोड़ी सी रह जाती है। और इसके अंदर मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया, ये सिर्फ सिंपल कैरी का पाउडर है, तो ये बहुत ही ज़्यादा खट्टा है। बाज़ार वाला khatai powder को आप अगर एक चमची डालते हैं तो ये इसको आधी चमची इस्तेमाल करना होगा। तो, तो है तो ये बहुत ही आसान और छोटी सी रेसिपी। आजकल तो कैरियों का मौसम है, तो आप कैरियाँ लेकर आएँ और इसे झटपट बना के अपने पास रख लें। और बाज़ार में तो पता नहीं होता कि किस तरह बनाया है, तो लेकिन घर में आप बिल्कुल साफ़ सुथरे तरीके से बनाते हैं तो आपको पता भी रहता है कि ये बिल्कुल अच्छे से बना हुआ है सफाई के साथ। तो आप इसे बनाएँ और स्टोर करें। और इस पाउडर को आप छः महीने तक तो आराम से स्टोर कर सकते हैं। बस इसको एयर टाइट जार में भर के रख लें। इसे फ्रिज के बाहर ही रखें। इसे फ्रिज में रखेंगे तो इसके अंदर नमी आ जाएगी और ये ख़राब हो जाएगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे फीडबैक दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।